क्लासेस, मैं naveensaxena आपका स्वागत करता हूं। आज की English क्लास में हम सीखेंगे English daily use words with Hindi meanings और इसमें आज हमारा टॉपिक रहेगा ब्रिटिश स्पेलिंग्स और अमेरिकन स्पेलिंग्स। ठीक है, जिनके लिए हिंदी मीनिंग तो सेम है, स्पेलिंग में डिफरेंसेस हैं। वो डिफरेंसेस क्या हैं वो हम आज जानेंगे। शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला वर्ड है एनालाइज और अमेरिकन स्पेलिंग भी है ये एनालाइज। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट में एस ई आ रहा है और यहाँ पर जेड ई आ रहा है। इसका हिंदी मीनिंग है विश्लेषण करना। ठीक है, तो ब्रिटिश स्पेलिंग इस तरीके से लिखी जाएगी इसके लिए और अमेरिकन स्पेलिंग इस तरीके से लिखी जाएगी। ओके, एनालाइज और एनालाइज, यहाँ पर एस ई है, यहाँ पर जेड ई है, विश्लेषण करना। आर्मर और ये आर्मर, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर एम ओ यू आर लिखा है, यहाँ पर एम ओ आर लिखा है, A R M O U R और ए आर एम ओ आर, इसका हिंदी अर्थ है कवच। ठीक है, तो इस प्रकार से कवच जो हिंदी वर्ड है उसके लिए अमेरिकन स्पेलिंग ये रहेगी और ब्रिटिश स्पेलिंग ये रहेगी। ओके, सेंटर और ये सेंटर। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं टी आर ई है, यहाँ पर टी ई आर है। Centre C E N T R E और सी ई एन टी ई आर, केंद्र, इसका मतलब क्या होता है? केंद्र। ओके, कोजी, सी ओ एस वाई और सी ओ जेड वाई। ठीक है, दोनों का हिंदी जो मीनिंग है वो है आरामदेह, आरामदायक। ठीक है, लेकिन यहाँ पर सी ओ एस वाई है, यहाँ पर जेड वाई है। ठीक है, तो ब्रिटिश स्पेलिंग इस तरीके से है और ये हमारी अमेरिकन स्पेलिंग है आरामदेह। अगला वर्ड हम देखते हैं कलर यानी रंग। तो आप देख सकते हैं सी ओ एल ओ यू आर है और सी ओ एल ओ आर है। अमेरिकन स्पेलिंग में सी ओ एल ओ आर इस प्रकार से लिखा जाता है। ठीक है, इसका हिंदी मीनिंग हो गया रंग। डिफेंस, एफ ई एन सी ई है, D E F E N C E और D E F N C. Okay, जिसका मतलब है रक्षा। ठीक है, दोनों का अर्थ क्या है? रक्षा। स्पेलिंग में डिफरेंस है। ठीक है, तो आप अच्छे से इसको समझ लें कि ब्रिटिश स्पेलिंग किस प्रकार से लिखी जाएगी और अमेरिकन स्पेलिंग किस प्रकार से लिखी जाएगी। ओके, Favourite, F A V O U R I T E और F A V O R I T E, favourite यानी पसंदीदा, ठीक है, फेवरेट। तो ये इस प्रकार से। अगला वर्ड है flavour, flavour, F L A V O U R, F L O R यानी कि स्वाद या जायका जिसे अपन बोलते हैं, लज्जत बोलते हैं, ठीक है, flavour, F L A V O U R, ये ब्रिटिश स्पेलिंग है, F L A V O R American spelling है। Foetus, F O E T U S और F E T U S, foetus यानी गर्भ या भ्रूण, ठीक है। तो इनमें स्पेलिंग्स में क्या होता है कि कुछ माइनर डिफरेंसेस होते हैं ब्रिटिश और अमेरिकन स्पेलिंग्स में, ठीक है। और इनका जो प्रोनाउंसिएशन है उसमें भी थोड़ा बहुत अंतर हो, होता है। जो एक्सेंट होता है ब्रिटिश एक्सेंट और अमेरिकन एक्सेंट वो भी काफ़ी अलग होता है। ग्लैमर, मोहक या सुंदरता, ठीक है। तो G L A M O U R, G L A M O R, ठीक है, मोहक सुंदर या सौंदर्य, उसके लिए आता है ग्लैमर। ऑनर यानी कि सम्मान देना, ठीक है ना, honour, H O N O U R British spelling है और H O N O R American spelling है। ह्यूमर यानी हास्य विनोद, तो H U M O U R और H U M O R humour यानी हास्य विनोद, है ना, ह्यूमर, ठीक है। तो आपको भी इसमें जो है स्पेलिंग में डिफरेंस नज़र आ रहा है, किस प्रकार से लिखी जा रही है, ठीक है ना, बहुत ही आसान है, इजी है। अगला वर्ड है लेबर यानी मेहनत या श्रम, L A B O U R ये ब्रिटिश स्पेलिंग है, एल ए बी ओ आर ये अमेरिकन स्पेलिंग है। किसके लिए? मेहनत या श्रम के लिए, ठीक है। लीटर, इसका अर्थ होता है लीटर यानी कि जो हम तोलते हैं, किसी चीज़ को मापते हैं, लिक्विड को, उस, उसमें हम काम में लेते हैं, एक यूनिट है लीटर। तो ब्रिटिश स्पेलिंग इस प्रकार से एल I T R E लिखी जाएगी यहाँ पर और अमेरिकन स्पेलिंग में एल I T E R लिखा जाएगा, ठीक है, ये डिफरेंस है। मीटर जो कि लेंथ नापने की एक यूनिट है, ठीक है, लंबाई नापने के लिए है, तो ब्रिटिश स्पेलिंग में एम ई टी आर ई है और यहाँ पर एम ई ई आर है अमेरिकन स्पेलिंग में, ठीक है ना। Mould, M O U L D, mould, M O L D mould यानी सांचा, ठीक है, M O U L D, M O L D यानी कि सांचा। नेबर यानी पड़ोसी, N E I G H O U R और N E G B O R यानी कि पड़ोसी, ठीक है। स्पेलिंग में डिफरेंस आप देख रहे हैं इसमें।
ऑफेंस यानी कि अपराध, O F F E N C E और O F F E N S E, offence, ठीक है। यहाँ पर ये दिया हुआ सी ई और यहाँ पर ये आ रहा है एस ई, ये डिफरेंस है, ठीक है। प्रोग्राम यानी कार्यक्रम, ठीक है। ब्रिटिश स्पेलिंग इसकी P R O G R A M M E और यहाँ पर है P R G R A M, programme यानी कि कार्यक्रम। Paralyse P A R A L Y S E और P A R A L Y Z E, ठीक है। यहाँ पर एस ई और यहाँ पर अमेरिकन स्पेलिंग में लिखा जा रहा है ये जेड ई यानी लकवा मारना। प्रिटेंस यानी बहाना, P R E T E N C E pretence और P R T E N S E, ठीक है, सी ई और एस ई, ये एक इसमें डिफरेंस है। इसका अर्थ है बहाना। र्यूमर यानी अफवाह होता है, R U M O U R British spelling है, R U M O R American spelling है, इसका मतलब होता है अफवाह। S A V O U R और S A V O R, savour, savour यानी इसका मीनिंग होता है स्वाद या जायका, स्वाद या जायका। स्किलफुल कौशलपूर्ण, स्किलफुल S K L F U L और S K double L F U double L, skillful यानी कौशलपूर्ण, कौशल से भरा हुआ, कौशलपूर्ण, ठीक है। स्पेशलिटी यानी विशेषता होता है S P E C I A L I T Y और S P E C I A L T Y, speciality यानी कि विशेषता। वेपर यानी भाप, V A P U R और V A P O R यानी कि भाप, ठीक है, स्टीम भी कहते हैं इसको। वुलन यानी ऊनी, ब्रिटिश स्पेलिंग इसकी है W double O L L E N और यहाँ पर है W double O L E N यानी कि ऊनी। तो इस प्रकार से ये देखिए आप ब्रिटिश स्पेलिंग और अमेरिकन स्पेलिंग, ठीक है। तो जनरली हमने ये देखा कि ब्रिटिश स्पेलिंग में जहाँ पर ओ यू आता है तो अमेरिकन जो स्पेलिंग होती है ओ यू की जगह केवल ओ आता है, ठीक है। ब्रिटिश स्पेलिंग में जहाँ पर सी ई आता है तो अमेरिकन स्पेलिंग वहाँ पर एस ई आता है।
और ब्रिटिश स्पेलिंग में अगर एस ई होता है तो अमेरिकन स्पेलिंग में जेड ई हो जाता है। इस प्रकार से ये कुछ छोटे छोटे से डिफरेंसेस हैं दोनों ही स्पेलिंग्स में। ये कुछ आपको मैंने एग्जांपल्स दिए हैं। इस प्रकार से बहुत सारे वर्ड्स हम सीख सकते हैं और आगे जो क्लासेस में हम लोग और सीखने वाले हैं। अगर आपको चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। नाम है remedial classes by Naveen Saxena. यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको english grammar से रिलेटेड आपको प्लेलिस्ट मिलेंगी, वहाँ पर कई आपको वीडियोस मिलेंगे, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, जानकारी से भरे हुए। ओके, सो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।